ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer KM SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। बंगाल की राजनीति में टॉलीगंज को लेकर एक Prediction देने के लिए आया हूं आप सभी लोगों के सामने। टॉलीगंज में एमपी Babul supriyo और जो वहां के मिनिस्टर हैं अरुण विश्वास जी के बीच में एक मुकाबला होने वाला है। विधानसभा का चुनाव होगा और टॉलीगंज सीट है। इसमें लोगों के रिक्वेस्ट पर कल भी मेरे पास बहुत सारे मैसेज आए, Babul Supriyo versus Arun Biswas, who is going to win, who is going to lose. तो यहाँ पर जो मैंने कैलकुलेशन किया है, basically I got a correct horoscope of Babul Supriyo, but I didn't get the correct one of Arup Biswas. फिर भी इनका जो बर्थ डिटेल अवेलेबल है नेट पर, उसके अकॉर्डिंग सबसे पहले हम Babul supriyo जी की बात करते हैं। Babul supriyo जी का जो जन्म हुआ था 15 दिसंबर 1970 में हुआ था। He was born in fifteen September, fifteen December 1970, Uttarpara, West Bengal, and the timing was 12:11 PM afternoon. इनकी कुंडली मीन लगन की कुंडली बनती है और अभी मैं डिस्प्ले में नहीं दिखा पा रहा हूँ। अभी मैं भुवनेश्वर से लाइव हूँ और 18 को मैं कोलकाता पहुँचूंगा और जिनको भी अपने कंसल्टेशन लेने हैं वो कोलकाता में आकर मेरे से पर्सनली मिल सकते हैं। इसके अलावा 21 को मैं दिल्ली में अवेलेबल रहूँगा और 22 को गाज़ियाबाद, 23 को लखनऊ और 25 को गोरखपुर में अवेलेबल रहूँगा। So those who want to book a consultation, they can call our WhatsApp number 9818318303, or you can visit our website www.kundaliexpert.com. Now getting, now coming back to the point, who is going to win, Babul Supriyo और अरुण विश्वास। तो Babul supriyo की जो कुंडली आपको दिखाई देगी, इनमें शनि का नीचभंग हो रहा है द्वितीय भाव में और साथ में इनका केतु छठवें घर में उपस्थित है। वर्तमान में केतु के अंदर राहु की दशा चल रही थी, 2020 तक चली है, 2019 से 2020 तक पूरे एक साल जो ये दशा चली है, इसमें जनरली केतु की जब भी दशा किसी की चलती है तो उसको इंजरी होना, एक्सीडेंट होने की संभावना या चोट लगने की संभावना, स्क्रैचेस लगने की संभावना ज़्यादा होती है, निगेटिव मानी जाती है। जनरली प्रत्येक लगन में केतु का जो प्रभाव होता है बहुत ही नकारात्मक प्रभाव होता है। लेकिन अगर केतु आपकी कुंडली में छठवें घर में बैठा हो तो यही केतु आपको सफलता ज़रूर देता है, किसी भी प्रकार की जो सफलता होती है उसमें उत्तीर्ण कर देता है। और यही चीज़ Babul Supriyo जी की कुंडली में हुआ है। इनकी कुंडली में केतु छठवें घर में बैठा हुआ और छठवां घर रोग, ऋण, शत्रु और हाउस ऑफ कंपटीशन माना जाता है। तो आ, मीन लगन की कुंडली में केतु छठवें घर में उपस्थित हो तो निश्चित रूप से यहाँ पर विजय इनको बनाएगा। और इनकी वर्तमान में भी जो दशा चल रही है वो केतु की दशा आठ आठ दो हजार तेईस तक चलेगी। तो no doubt he is going to win. Now the point is only deciding from one chart can we conclude whether he is going to win और lose. So we have to check Arun Vishwas horoscope also. तो इनकी जो कुंडली बन रही है, इनके राजयोग जो थे एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ की कुंडली इनकी बन रही है और इनका राजयोग जो है पिछले अक्टूबर में समाप्त हो चुका है अट्ठाईस अक्टूबर को। और वर्तमान में इनकी जो दशा चल रही है वो बृहस्पति की दशा चल रही है और कुंडली जो बनती है वो कन्या लगन की कुंडली बनती है। बृहस्पति की दशा में जो इनके जो राजयोग थे वो अब खत्म हो चुके हैं और दो हज़ार चौबीस के बाद इनके राजयोग पुनः जागृत होंगे। इससे पहले मुझे कठिनाई इनकी कुंडली में दिखाई दे रही है। हालांकि जब मैं इनके बायोग्राफी में गया तो जो नेट पे अवेलेबल चार्ट था वो मैच नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी जो चार्ट मेरे पास अवेलेबल है उसके हिसाब से देखा जाए तो Babul Supriyo जी की कुंडली काफ़ी स्ट्रांग लग रही है। केतु का छठवें घर में होना इनको निश्चित रूप से यहाँ पे विजयी दिलाएगा और साथ में जो लग्नेश है वो भाग्य की स्थिति में उपस्थित है। और गोचर में भी देखा जाए तो ग्यारह जब ये चुनाव होंगे उस बीच में इनका जो लग्नेश होगा द्वादश स्थान पर होगा, स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं, इसीलिए इनको एक जगह की सीट छोड़नी पड़ेगी और दूसरे जगह पर ये आएंगे, चुनाव लड़ेंगे। इसीलिए जो ये Prediction मैं दे रहा हूँ एकदम एज पर इनके करेक्ट हॉरोस्कोप होने के कारण मैं हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट हूँ कि इनका जो केतु की दशा चल रही है इसमें इनको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। बाकी आप सभी लोग जो टॉलीगंज में रहते हैं, उस एरिया में आप रहते हैं, जो विधानसभा क्षेत्र है, उसमें आप लोगों की प्रतिक्रिया काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। Who is going to win, Babul Supriyo और अरूप विश्वास जी। तो निश्चित रूप से आप अपनी प्रतिक्रियाएं दीजिएगा, परंतु जो मेरा कैलकुलेशन है उसके अकॉर्डिंग Babul Supriyo ही चुनाव जीतेंगे। और केतु की दशा जब तक इनकी चल रही है, दुनिया में कुछ भी ताकत आ जाए इनको कोई हराने वाला नहीं है। आठ अगस्त दो हज़ार तेईस तक ये केतु की दशा इनको लाभान्वित करती रहेगी। एक बार जाते जाते पुनः बता दूं कि those who want to get a personal consultation in Kolkata, in in Delhi, in Lucknow और in Gorakhpur, Gorakhpur, they can visit to our website. The details has been uploaded there. And अगर आपको uh, कंसल्टेशन टेलीफोनिक पे लेना है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9818318303 पर इसका रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologer KM SINHA. ओम नमः शिवाय।